नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कैसे आप अपने laptop PC में password लगा सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे सेटिंग में आ जाना है। यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन आपको दिख रहा है, अपनी PC की सेटिंग ओपन कर लेनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे साइड में बहुत सारे ऑप्शंस दिखेंगे, होम, सिस्टम, ब्लूटूथ, नेटवर्क और यहाँ पे नीचे आपको अकाउंट्स दिखेगा। अकाउंट्स का जो ऑप्शन है उसमें आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है, फिर आपको यहाँ पे your information sign in option, sign in option में आपको क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ पे देख रहे हैं facial recognition, fingerprint, pin, security key, password, picture, picture password. तो यहाँ पे ये ऑप्शन तो अनअवेलेबल है हमारे लिए, लेकिन यहाँ पे जो password है, password में हम क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे ऐड, ऐड का ऑप्शन आपको दिख रहा है, ऐड में आपको क्लिक करना है। न्यू password, आपको यहाँ पे अपना password रखना है जो भी आप रखना चाहते हैं। उसके बाद नीचे आपको कंफर्म password डालना है अपना, और यहाँ पे आपको password हिंट डाल लेना है। जो भी password हिंट आप रखना चाहते हैं वो यहाँ पे आप रख सकते हैं। बाई चांस आप password भूल चुके हैं तो आप password हिंट डाल सकते हैं कि क्या आपने password रखा हो सकता है। यहाँ पे आप कुछ भी डाल सकते हैं, जैसे हम यहाँ पे नेम डाल लेते हैं, आप कुछ भी डाल सकते हैं। उसके बाद आपको नेक्स्ट में क्लिक कर लेना है। यहाँ पे फिनिश हो गया। अब हम आपको दिखाते हैं हमारे PC में password यहाँ पे लग चुका है। अब हम इसको शट डाउन करके दोबारा ओपन करके दिखाते हैं आपको password हमारा लगा है कि नहीं लगा है।
यहाँ पे आप देख रहे हैं, अब हमको यहाँ पे password डालने की ज़रूरत है। यहाँ पे आप password डालेंगे, उसके बाद एंटर या इस एरो में सबमिट में आप क्लिक करेंगे, आपका PC ऑन हो जाएगा। अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं अगली ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। धन्यवाद।